Good morning all of you. आज मैं आपको एक भारत के क्षेत्रीय दल सुदूर पूर्वोत्तर आसाम में असम गण परिषद के गठन और सफलता के इतिहास का हवाला देकर विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों में अध्ययनरत छात्रों, युवा शक्ति मैथिली शरण गुप्त जी की तरह उनको मैं आह्वान कर रहा हूँ कि आगे आएँ। CRL चैनल के माध्यम से प्रफुल्ल कुमार महंत ने जो असम छात्र संगठन जो बनाया था, बांग्लादेशी घुसपैठियों के खिलाफ जिन्होंने आंदोलन चलाया छात्र शक्ति ने, और बाद में उसको एक राजनीतिक दल का गठन करके उसको राजनीतिक उस जो छात्र शक्ति को राजनीतिक शक्ति में बदल डाला। और आज से पैंतीस छत्तीस वर्ष पूर्व, यानी नाइनटीन एटी फाइव, उन्नीस सौ पिचासी में उस छात्र शक्ति ने इतना बड़ा दम दिखाया उस राज्य में। हितेश्वर शइकिया जो कांग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री पद स्थापित वहाँ उसकी सरकार का गठन कर रखा था उसने पिचासी तक, उसको चुनाव करारी हार, यानी असम विधानसभा में कुल एक सौ छब्बीस सीटें। मैं इसमें थोड़ा सा कहना चाहूँगा कि शायद एक सौ सैंतालीस यानी एक सौ छब्बीस है, एक सौ छब्बीस। असम में जो एक सौ छब्बीस सीटें थी उसमें से सड़सठ सीट असम गण परिषद ने जीती, लोकसभा की चौदह में से सात जीती और वहाँ पूर्ण बहुमत की सरकार का गठन किया। एक कहावत है, मैं इसलिए कहना चाहता हूँ, कहते हैं कि विश्वविद्यालय के हॉस्टल से सरकार शपथ लेने गई थी। मैं आज के विद्यार्थियों से यही बात साझा करने के लिए प्रातःकालीन सभा में उपस्थित हुआ हूँ कि उस हितेश्वर शइकिया को हटाकर और असम की जनता ने उसको इतना समर्थन दिया उस छात्र शक्ति को कि उन्होंने पूर्ण बहुमत की सरकार के साथ साथ लोकसभा में भी अपनी बहुत बड़ी उपस्थिति और राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा का विषय बना असम गण परिषद, असम की छात्र शक्ति। तो आज दौर है उस चीज़ का। यदि आप आशावादी बने रहेंगे, साहसी बनेंगे, कहते हैं कि पहाड़ को पार साहसी करता, अगर पहले देखकर ये डर गया कि ये पहाड़ तीन किलोमीटर ऊंचा, मैं कैसे चढ़ूंगा, कैसे उतरूंगा, वहाँ बात नहीं बनेगी।
लोग कहाँ से चले थे? ज़्यादातर राजनीतिक दलों का गठन अस्सी के दौर के बाद में हुआ। और कहाँ अस्सी की बात कर रहे हो? मैं खैर आज वो टॉपिक नहीं है, मैं बाद में लूँगा। आंध्र प्रदेश की जो बात की जाए, वाई आर एस रेड्डी जो वहाँ कांग्रेस जो उसकी सरकार है जगन रेड्डी की, बड़ी भारी बहुमत के साथ, पिचहत्तर परसेंट से भी ज़्यादा सीटें हैं उसके पास, अस्सी प्रतिशत के आसपास। पर मैं आज उसके नहीं, आज मेरा मुख्य विषय असम गण परिषद रहेगा और मैं कुछ बात इसलिए भी साझा कर रहा हूँ कि बड़ी खुशी होती है कि असम जो पूर्वोत्तर का एक सुदूर पूर्व जो पहाड़ी और आदिवासी क्षेत्र है, वहाँ के लोग राजनीतिक रूप से इतने जागरूक हैं कि काफ़ी बड़ी संख्या में दलों की अपने अपने वर्गों के हितों के लिए उन्होंने लोगों ने गठन कर रखा है। पर मैं असम गण परिषद की वास्तव में सबसे बड़ी सफलता बतौर छात्र राजनीति छात्र शक्ति ने इस तरह का आंदोलन खड़ा किया और उसको राजनीतिक शक्ति में बदला। और आज भी साझा सरकार असम में भी थी, अभी विधानसभा चुनाव है नज़दीक। तो मैं ये कहता हूँ कि आप स्वयं पहले राजनीतिक रूप से जागरूक हो। जागरूक व्यक्ति कार्ल मार्क्स वाली बात है, वही क्रांति की तरफ़ बढ़ता है, वही अव्यवस्था को समझता है और उद्वेलित होता है। जिसने पढ़ा नहीं, जिसने समझा नहीं, उद्वेलित क्यों होगा? वो अपना जो है ना उसी तरह एक जीवन जीना जारी रखता है, उसको ध्यान नहीं है कि क्या ठीक है क्या गलत है। तो विशेष रूप से राजनीतिक रूप से मैं लोगों को जागरूक कर रहा हूँ, साथियों को प्लेटफार्म प्रदान कर रहा हूँ और ये कहता हूँ छात्र शक्ति को अच्छाई के लिए, अच्छाई के लिए। मतलब मैं आज ये बताना चाहता हूँ कि हमने जो job अपॉर्चुनिटी की बात की है, उसको एक रोज़गार को एक अधिकार बदला जाए, राष्ट्र हित में भी कर रहे हैं। युवा शक्ति और राष्ट्र शक्ति, राष्ट्र हित में युवा शक्ति को राष्ट्रीय शक्ति में तब्दील तब्दील करने के लिए, उसको एक तरह से बदलाव करने के लिए बहुत बड़ी शक्ति खड़ी है। आज एक आपको ये देखना पड़ेगा, बाबा साहब ने कहा था, डॉक्टर साहब ने, कि संगठित बनो। समय समय पर चाहे व्यापारी नेता हो, किसान नेता हो, दलित नेता हो, चाहे हमारे यहाँ धार्मिक नेता हो, हमारे चार पांच और कर्मचारी नेता, हमारे यहाँ करीब पाँच छः प्रकार के नेता हैं। आपको ये देखना पड़ेगा कि मैं किस प्रकार के नेता की भाषा सुनूं। तो सभी ने, सभी एक आवाज़ देते हैं कि संगठित बनो, संगठन शक्ति होती है। परंतु आपको एक बात आज ये ध्यान रखना पड़ेगा, संगठित वही लोग हो सकते हैं जिनकी एक जैसी ज़रूरत हो, एक जैसी समझ हो। यानी यदि आप job अपॉर्चुनिटी की बात कर रहे हो, job अपॉर्चुनिटी भारत की अर्थव्यवस्था जिस व्यवस्था पर अभी तक खड़ी है, क्योंकि करूँगा संगणना भी बहुत ढंग से किया जाना है, हुआ नहीं है। यानी हमने कहा कि मनरेगा जैसी योजनाओं को नियमित कर दिया जाए, दस हज़ार रुपये की नौकरी दे दी जाए और उससे सभी प्रकार की सेवाएं शामिल कर ली जाए।
चिकित्सा, अस्पताल, डाकघर, जो जैसी भी है, उसमें सिर्फ आज पढ़े लिखे बच्चों से जो है ना गड्ढे खुदवाने तक की बात ही नहीं की जाए, ढेर सारी नौकरियाँ या रोजगार को अधिकार बदल दिया जाए। अगर कानून बना देंगे संसद में जनसंख्या नीति और रोजगार नीति दोनों पर जो चर्चा कर रहा हूँ, और ये भी कर रहा हूँ पक्ष नहीं विपक्ष से भी, कि वो लोग मुद्दे लेकर आए और ये भी सरकार से एक अच्छी लोकतांत्रिक व्यवस्था में डेवलप करना चाहते हैं, वो सरकार के साथ साझेदार बने अच्छी नीतियों के लिए, राष्ट्रीय नीतियों के लिए। सिर्फ कोर्ट में पक्ष विपक्ष वाले जिरे वाले वकील न बने, जैसे एक जो गंदा और कर्म से हीन वकील किसी बुरे कर्म जिसका मैं प्रातःकाल स्वामी नाम नहीं लेना चाहता उसकी पैरवी करने के लिए खड़ा हो जाता है, जो कि वो उसको बताता है मैं दोषी हूँ, मैंने दोनों जघन्य अपराध कर रखे हैं, फिर वो कहता कोई बात नहीं मैं जिरा कर दूंगा, मैं फीस लूँ। ये वकालत नहीं, वकालत है कि कानूनों की जो कि अगर किसी के साथ राज्य द्वारा किसी व्यक्ति के साथ यदि अन्याय किया गया है तो उसके लिए जिरह किया है, वो वो वकील है, वो उस अपने पेशे की गरिमा और अपनी गरिमा को ऊंचा चढ़ाता है। मैं ये बात ज़रूर साझा करूँगा। वही बात यहाँ मैं कोर्ट में वकीलों की हमें ज़रूरत है, कानूनों या अधिकारों को बहाल करवाने में हमारी मदद करें वकील साथी। मैं उनको बिल्कुल भाइयों को तहे दिल से उनका स्वागत करता हूँ, उनकी प्रशंसा करता हूँ। ये पेशा बहुत पवित्र है, बहुत बड़ा है और कई बार मैं उन वकीलों के लिए भी बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, प्रशंसा करता हूँ, जो कई बार जो जघन्य अपराधों में और बार कौंसिलों ने फैसले लिए हैं कि हाँ इसकी वकालत कोई नहीं करेगा। ऐसे ही मैं वकील लॉबी से भी एक मांग कर रहा हूँ इसके माध्यम से कि वो भी ये आह्वान करें कि ये जघन्य अपराध वाले लोग हैं उनको तो धक्के मार के अंदर ले जाएं। और बहुत केस आप बिल्कुल आप लड़िए, आपका भी पेशा है, आप भी कमाइए, परंतु इनकी पैरवी से बचें, इस तरह की इनकी तरफ से पीड़ितों की तरफ से पैरवीकार बने। इसी प्रकार से मैं बताना चाहता हूँ विपक्ष को, भारतीय राजनीतिक विपक्ष को भी बड़ी ज़रूरत है टीच करने की कि वो लोग टुच्ची बातों को नहीं, अच्छी बातों को उठाएं और ये कहें कि सरकार कानून लेकर आए, हम उसका समर्थन करेंगे। उससे उनको राजनीतिक लाभ भी होगा। जो स्टेट लेवल पे या सेंट्रल लेवल पर जो अपोजिशन की जो ग्रुप्स जितने भी हैं वो ये कहें भाई आप अच्छी बात ये लेकर आइए, हम आपका समर्थन करेंगे। उससे सरकार दबाव में आती है राजनीतिक रूप से भी। उनको ये पता है कि अगर ये पॉलिटिक्स का पॉलिटिकल लाभ मिलेगा, इनको राजनीतिक लाभ मिलने की संभावना है, जनता में एक संदेश जाएगा कि भाई विपक्ष तो मांग कर रहा था, विपक्ष तो कर रहा था मैं राज्यसभा लोकसभा में इस कानून के निर्माण में सहयोग करूंगा, सरकार स्वयं नहीं लेकर आई, तो वो अच्छी बात लेकर आए। मैं विशेष रूप से उनके साथ जो साझा की है बात कि वो प्रमुख रूप से जॉब अपॉर्चुनिटी कोई कानून के रूप में बनाने में, कानून बनने के बाद हम अधिकार ले लेंगे, क्योंकि न्यायालय में उसी व्यक्ति, वही बात दायर किया जा सकता है जो कानून बना रखा हो, जो आपका अधिकार हो। तो आप अधिकार लेने के लिए तो न्यायालय में जाते हैं, जब तक आपको अधिकार ही नहीं है तो आप लेने क्या जाएँगे? न्यायालय सक्षम नहीं है। तो जॉब अपॉर्चुनिटी को और राजनीतिक शक्ति जो है वो एक आवाज़ निकाले सुनाने के लिए कि हम रोज़गार का अधिकार मांग रहे हैं, जॉब अपॉर्चुनिटी मांग रहे हैं, गाँव के लोगों का पलायन रुकेगा, गाँव विकसित होंगे और शहरी लोगों को भी एक बात है, जब वहाँ से माइग्रेशन कम होगा मजदूरों का तो शहरी लोगों को प्राइवेट क्षेत्र में ज़्यादा पैसा मिलेगा। इससे सिर्फ़ पूंजीवादी व्यवस्था कमज़ोर हो सकती है, बाकी राष्ट्र को, समाज को, शहर में, गाँव में, युवाओं को हर जगह लाभ होने वाला है। जनता को तो इतना लाभ होने वाला पूछो मत, क्योंकि जो लोग नियोजित होंगे वो प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से आपको सेवा के लिए नियोजित होते हैं, तो सेवा लाभ मिलेगा आपको। नहीं आज के हॉस्पिटल में जाते हैं, भैया टेक्नीशियन नहीं है, यहाँ डॉक्टर नहीं है, स्कूल में जाते हैं टीचर नहीं है, पोस्ट ऑफिस में जाते हैं एक आदमी है, ये नहीं। मैं कह रहा हूँ रोज़गार के अधिकार को आप बिल्कुल आप एक आवाज़ में, मैं युवाओं से कहना चाहता हूँ, बीस करोड़ बीस करोड़ व्यक्ति लाइन में खड़े हैं, एक साथ इस अधिकार से बीस करोड़ भारतीयों को लाभ होने वाला है और राष्ट्र की जीडीपी बढ़ने वाली है, राष्ट्र को हर तरह से लाभ होगा, समाज को लाभ होगा। तो जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए सभी लोग इकट्ठे हों। प्रफुल्ल कुमार महंत का मैंने ये उदाहरण दिया कि आज की छात्र शक्ति सबसे मजबूत है, उसके पास समझ और समय है, समय भी उसके पास, क्योंकि वो सिर्फ विश्वविद्यालय में वो साक्षरता लेने के लिए नहीं बैठा, वो तो पढ़ा लिखा अच्छा खासा है ही, सिर्फ वो जॉब के लिए किसान, मजदूर, छोटे कर्मचारी लोगों ने अपने बच्चों को वहाँ बैठा रखा है। बड़े जो बड़ी आमदनी के लोग या भ्रष्ट अधिकारी, उनके बच्चों को इन छोटी सेवाओं की ज़रूरत नहीं है। वो लोग तो विदेशों में या लोन लेकर बड़े व्यापार की सोच रहे हैं। जो ये प्रमुख जो मतदान, जो भारतीय विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र का जो पिचानवे प्रतिशत मतदाता समूह है, उसकी ज़रूरत है और वो चैनल के माध्यम से जॉब अपॉर्चुनिटी को, आवाज़ को बुलंद करे और असम गण परिषद की तर्ज पर इसको लागू करवाने के लिए लामबद्ध हों और अपने कमेंट्स और सभी चीज़ें जुड़े हमसे ज़्यादा से ज़्यादा, ये अपने प्लेटफॉर्म प्रदान किया और आपके साथ संघर्ष में शामिल है। धन्यवाद।